सह अस्तित्ववाद। अस्तित्व में मानव की पहचान व सम्मान निरंतर, असीम व स्थायी है ही। इससे पता चलता है कि परिवर्तनशील चीज़ों से स्थायी चीज़ें कभी भी नहीं मिल सकती। अब मानव में मानवीयता और खुशहाली कैसे आए, इसे समझने के लिए हमारे पास मध्यस्थ दर्शन सह अस्तित्ववाद उपलब्ध है। अब मानव स्वयं जीवन के स्वरूप में होते हुए भी अज्ञानता के कारण स्वयं को शरीर माने हुए है। मानव सीमित चीज़ों से असीमित प्यास को बुझाने की कोशिश में लगा रहता है। भ्रमवश मानव स्वयं को शरीर मान लेता है, स्वयं को शरीर ही मानकर जीता रहता है। रासायनिक भौतिक वस्तुओं में मात्रात्मक परिवर्तन ही जरा दोष है, इसलिए रचना विरचना उनमें होता ही रहता है। जीवन में कोई रचना विरचना होता ही नहीं है। जीवन में होता है चेतना, चेतना में गुणात्मक विकास होता है। हमसे सही को स्वीकार करके सही जीने के प्रयास में गलती होती है और किसी भी गलती को सही करने का क्रम हमारे साथ बना रहता है और साथ में हम सही जीना भी सीखते रहते हैं। हम जब अपना सम्मान नहीं कर पाते तो हम किसी का भी सम्मान नहीं कर पाते हैं। इससे हमारा केवल ज़िंदा रहना हो पाता है, जीना तो नहीं हो पाता है। हमारा जीना शेष रह जाता है। हमने ज़िंदगी को प्यार से, खुशी से कैसे बिताया जाए, इसकी कोई ट्यूशन ना हमने ली है और ना बच, ना ही बच्चों को दी है और ना ही तलाशने की कोशिश की है। मानव में रूप, धन, पद, बल सभी परिवर्तनशील है, जबकि सम्मान और पहचान हमें स्थायी रूप में चाहिए और निरंतर चाहिए और असीम भी चाहिए। भ्रमवश हम अपने पहचान और सम्मान का आधार रूप, बल, धन, पद को मानते हैं। सम्मान व पहचान का आधार रूप, धन, पद, बल को मानना ही भ्रम या गलती है। इसकी गवाही में सभी राजतंत्र यह स्वीकार्य हैं कि हम मानव गलती अपराध कर सकता है। मानव की स्थिति जीव चेतना की है। इसकी गवाही में सभी ईश्वरवादी धर्मगद्दी मानव को पापी, अज्ञानी और स्वार्थी कहा है, इसी ईश्वरवाद में कहा है। हम हर स्थिति, परिस्थिति, समय, स्थान के अनुसार सभी सही को जांचते हैं। जांचने पर हमें पता चल लगता है कि सही तो यही है। सही पर ध्यान होने पर हम सही जीने लगते हैं। जीवन विद्या के परिचय शिविर में ज़िंदगी से जुड़े ऐसे तमाम प्रश्नों के हमारे हमें सभी सवालों के जवाब मिलते हैं, जिससे हमें जांचने के लिए सही उपलब्ध हो जाता है। हम वस्तुओं की उपयोगिता, सदुपयोगिता को समझकर नियम और व्यवस्था पूर्वक जी कर निरंतर सुखी हो पाते हैं। हमारी ज़िंदगी सही मायने में शानदार हो जाती है। वह खूबसूरत मंजिल के इस खूबसूरत सफ़र में यदि हम सब साथ साथ चलने लगते हैं, जीवन विद्या शिविर से हम सभी ज़िंदगी के इस सफ़र को समझने के लिए एक दूसरे के पूरक हो जाते हैं। हमारा दूसरों की कमी या अयोग्यता से प्रभावित ना होना ही हमारी अपनी योग्यता है। हम दूसरों को भी भाव देकर उनके भी भाव व विचारों के उनके नियंत्रण में होने में सहयोगी हो जाते हैं। जब हम स्वयं में या अपने में सही मानसिकता होने पर ही विश्वासपूर्वक जीते हैं, जब हमारे अपने भाव व विचार हमारे नियंत्रण में होते हैं, तब हम दूसरों की कमी या अयोग्यता से प्रभावित नहीं होते हैं।